नियमावली में ये है स्पष्ट दिया हुआ उसके पहले कि अगर वो सक्षमता परीक्षा में शामिल अथवा तीन बार में उत्तीर्ण नहीं होते हैं तो वह स्थानीय निकाय के शिक्षक बने रहेंगे, यह अंकित है उसमें। लेकिन उसके बाद जो समिति की बैठक हुई और इतनी हड़बड़ी में बैठक हुई, उनको प्रतीक्षा करनी चाहिए थी, लेकिन वो बैठक हुई और उस बैठक में उन्होंने निर्णय ले लिया जो कि वो स्थानीय निकाय के शिक्षक नहीं रहेंगे। माननीय उच्च न्यायालय में इसी विषय पर चर्चा हुई और वहाँ पर सरकार के पक्ष से जो महाधिवक्ता जी हैं उनकी, उनका यह कहना हुआ जो कि नहीं, ऐसी अनुशंसा की गई है समिति की, तो अनुशंसा पर ही तो सवाल है, आखिर क्या कर रहे हैं। अपर मुख्य सचिव जी के संयोजकत्व में जो बैठक हुई, जो उनके और भी सदस्य थे, तो सेवा से ही समाप्त करने का निर्णय लिया गया, तो क्या इसमें यह अनदेखी नहीं की गई? फलतः एक स्थिति ऐसी बन रही है जो कि पदाधिकारीगण नियम कानून की अनदेखी करके कुछ से कुछ पत्र निकाल रहे हैं। एक तरफ कहा जा रहा है नियमावली में जो कि वह सिर्फ उत्तीर्णांक परीक्षा है, सिर्फ क्वालिफाई करना है उसमें, तो जब क्वालिफाई करना है तो जिस विद्यालय में वो पदस्थापित हैं, जिस विद्यालय में वर्षों वर्षों से कार्यरत हैं, उसमें क्यों नहीं काम करेंगे? लेकिन ये तीन जिलों का विकल्प लेकर के उसके आधार पर स्थानांतरण करें, फिर नियमावली के विपरीत सक्षमता परीक्षा की शर्तों को इतना जटिल बना दें जो कि परीक्षा फॉर्म भर नहीं सकें। जैसे ऑनलाइन परीक्षा की बात की जा रही है, भाई आपने T R E one, T R E two में ऑफलाइन परीक्षा ली, फिर आप बी पी एस सी की परीक्षा लेंगे उसको भी ऑफलाइन लेंगे, दक्षता परीक्षा भी तीन बार आपने लिया वो भी ऑफलाइन लिया, इतने इतने छात्रों छात्र छात्राओं की परीक्षा तीस लाख लगभग हैं, मैट्रिक इंटर की प्रत्येक साल ऑफलाइन लिया जा रहा है, तो क्यों ऑनलाइन लिया जा रहा है? मुख्यमंत्री जी के संज्ञान में नहीं देते हुए विभाग ऐसा ऐसा वो व्यवहारिक निर्णय ले रहा है जिसके चलते मुझे लगता है जो कि अध्यापन कार्य प्रभावित हो रहा है।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Live Bihar में। मैं हूं आपके साथ संजीव सिंह। देखिए, नियोजित शिक्षक जो है वो लगातार राजकर्मी की दर्जा का मांग कर रहे थे, लेकिन के के पाठक के निर्देश में एक कमेटी का गठन होता है और उस कमेटी की तरफ से ये अनुशंसा की जाती है कि नियोजित शिक्षक को जो है राजकर्मी का दर्जा तो मिलेगा, लेकिन उन्हें सक्षमता की परीक्षा पास करनी होगी। तीन बार उन्हें मौका दिया जाएगा और तीन बार में अगर एक बार भी वो पास नहीं करते हैं तो वो राजकर्मी का दर्जा तो उनका जाएगा ही, साथ ही साथ नियोजित शिक्षक भी वो नहीं रह पाएंगे। तमाम मुद्दे पे हमारे साथ बात करने के लिए जेडीयू से एमएलसी संजीव कुमार सिंह जी हैं। सक्षमता की परीक्षा पास करने की अनिवार्यता, उन्हें आप कैसे देखते हैं?
नहीं, सबसे पहले ये जानकारी होनी चाहिए कि 26 दिसंबर 2024 को जो राज्य कैबिनेट के द्वारा इससे संबंधित प्रस्ताव अनुमोदित हुआ, तो उसमें सक्षमता परीक्षा से की उत्तीर्णता के बाद ही राज्यकर्मी के दर्जे की बात हुई।
और हाल फिलहाल जो अपर मुख्य सचिव का एक आदेश है, विभागीय नियमावली में था, जो कि इस मामले को एक समिति जो है वह देखेगी। लेकिन आपको इसके पूर्व थोड़ा ले जाएंगे। पहली बार शिक्षा विभाग में शिक्षकों की नियुक्ति के लिए इस संबंध में एक प्रारूप विज्ञापित किया गया और उस प्रारूप में जो विज्ञापित किया गया था उसके जो भी अंश थे उससे इतर जा करके, चूँकि उसमें हितबद्धों से, हितबद्ध समूह से सारा सुझाव लिया गया था, लेकिन उससे हट करके विभाग ने मुझे लगता है प्रस्ताव तैयार किया, फिर राज्य कैबिनेट से अनुमोदित हुआ। राज्य कैबिनेट से अनुमोदित होने के क्रम में उसके पूर्व भी, उसके बाद भी माननीय मुख्यमंत्री जी का यह वक्तव्य, जो कि चूंकि ये स्थानीय निकाय से नियुक्त शिक्षक हैं, पंद्रह बीस बरस से सेवा दे रहे हैं, तो एक मामूली सी सामान्य परीक्षा ली जाएगी और तत्पश्चात वो राज्यकर्मी के रूप में उनकी सेवा परिणत हो जाएगी। लेकिन इधर देखा जा रहा है जो कि विभागीय स्तर से जिनके बारे में आप बात कर रहे हैं, अपर मुख्य सचिव की बात कर रहे हैं, नियमावली की अनदेखी करके, नियमावली के विपरीत, आप नियमावली में ये है स्पष्ट दिया हुआ उसके पहले कि अगर वो सक्षमता परीक्षा में शामिल अथवा तीन बार में उत्तीर्ण नहीं होते हैं तो वह स्थानीय निकाय के शिक्षक बने रहेंगे, यह अंकित है उसमें। लेकिन उसके बाद जो समिति की बैठक हुई और इतनी हड़बड़ी में बैठक हुई, उनको प्रतीक्षा करनी चाहिए थी, लेकिन वो बैठक हुई और उस बैठक में उन्होंने निर्णय ले लिया जो कि वो स्थानीय निकाय के शिक्षक नहीं रहेंगे।
लेकिन लेकिन कहा जा रहा है कि ये अगर आप उत्तीर्ण नहीं होते तो सेवा समाप्त करने की बात की जा रही है।
नहीं, वही मैं कह रहा हूं, उसमें उन्होंने हड़बड़ी में ये निर्णय लिया, अब वो सेवा में भी नहीं रहेंगे, लेकिन ये नियमावली में नहीं थी। अलबत्ता आपको यह जानकारी होनी चाहिए कि कल माननीय उच्च न्यायालय में इसी विषय पर चर्चा हुई और वहाँ पर सरकार के पक्ष से जो महाधिवक्ता जी हैं उनकी, उनका यह कहना हुआ जो कि नहीं, ऐसी अनुशंसा की गई है समिति की, तो अनुशंसा पर ही तो सवाल है, आखिर क्या कर रहे हैं। अपर मुख्य सचिव जी के संयोजकत्व में जो बैठक हुई, जो उनके और भी सदस्य थे, तो सेवा से ही समाप्त करने का निर्णय लिया गया, तो क्या इसमें यह अनदेखी नहीं की गई जो कि इतने दिनों से जो ये शिक्षा दान कर रहे हैं, शिक्षक के रूप में कार्य कर रहे हैं, इतना अच्छा जो परीक्षा फल आ रहा है तो वो कहाँ से आ रहा है?
शिक्षक ही तो अपना अध्यापन कार्य करते हैं, लेकिन ये टारगेट बना करके जो देखिए सक्षमता के बारे में भी, अब उस पर अगर आप आइए, सक्षमता के अंदरूनी बातों को अगर देखिए तो उसमें अब परीक्षा प्रपत्र में कहा जा रहा है जो कि तीन जिले का विकल्प आप भरिए, आपका उसी के आधार पर पदस्थापन होगा। जबकि एक तरफ कहा जा रहा है नियमावली में जो कि वह सिर्फ उत्तीर्णांक परीक्षा है, सिर्फ क्वालिफाई करना है उसमें। तो जब क्वालिफाई करना है तो जिस विद्यालय में वो पदस्थापित हैं, जिस विद्यालय में वर्षों वर्षों से कार्यरत हैं, उसमें क्यों नहीं काम करेंगे? और आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने, शिक्षा मंत्री जी ने कई बार सदन में और सार्वजनिक मंच पर भी कहते रहे हैं वो लोग, जो कि इसमें ऐच्छिक स्थानांतरण की सुविधा जरूर होनी चाहिए जो कहीं जाना चाहते हैं, लेकिन ये तीन जिलों का विकल्प लेकर के उसके आधार पर स्थानांतरण करें, फिर नियमावली के विपरीत सक्षमता परीक्षा की शर्तों को इतना जटिल बना दें जो कि परीक्षा फॉर्म भर नहीं सकें। जैसे ऑनलाइन परीक्षा की बात की जा रही है, भाई आपने T R E one, T R E two में ऑफलाइन परीक्षा ली, फिर आप बी पी एस सी की परीक्षा लेंगे उसको भी ऑफलाइन लेंगे, दक्षता परीक्षा भी तीन बार आपने लिया वो भी ऑफलाइन लिया, इतने इतने छात्रों छात्र छात्राओं की परीक्षा तीस लाख लगभग हैं, मैट्रिक इंटर की प्रत्येक साल ऑफलाइन लिया जा रहा है, तो क्यों ऑनलाइन लिया जा रहा है? आप ऑफलाइन परीक्षा लेने में क्या दिक्कत है? दूसरी बात, जो अभी फरवरी का माह चल रहा है कि भी किसी भी समय आप देखिएगा लोकसभा चुनाव का बिगुल बज जाएगा, शिक्षक प्रशिक्षण में चले जाएंगे, अभी परीक्षा चल रही है उसमें वीक्षण का दायित्व संभाल रहे हैं, फिर मूल्यांकन का दायित्व संभालेंगे, फिर कहा जा रहा है जो कि शिक्षक ऑनलाइन जो नहीं जानते हैं उनको सीखने के लिए रात को साढ़े सात बजे से साढ़े नौ बजे बगल के डाइट सेंटर और ट्रेनिंग कॉलेज में वो या आईसीटी लैब में वो प्रशिक्षण लेंगे। तो भाई ये क्या सब जगह है क्या? विद्यालय तो सभी जगह है, विद्यालय तो अब पंचायत में भी है, लेकिन ये सीखने के लिए आखिर शिक्षकों से ये जानबूझ करके मुख्यमंत्री जी के संज्ञान में नहीं देते हुए विभाग ऐसा ऐसा वो व्यवहारिक निर्णय ले रहा है जिसके चलते मुझे लगता है जो कि अध्यापन कार्य प्रभावित हो रहा है।
बिहार के तमाम जिले से नियोजित शिक्षक आए थे पटना में एक बड़ी बैठक की। बैठक के बाद उन लोग उन लोगों ने निर्णय लिया कि तमाम जगह हम लोग प्रदर्शन करेंगे, तो यहाँ तक कि तेरह फरवरी को विधानसभा सत्र के दौरान जो है हम घेराव भी करेंगे। लेकिन सभी डीएम को अब आदेश दिया जाता है कि जो भी शिक्षक जो है विद्यालय छोड़ करके किसी भी धरना में शामिल होते हैं, प्रदर्शन में शामिल होते हैं, तो उनके विरुद्ध कार्रवाई की जाए। ये कहाँ तक सही है?
देखिए, सरकार का अर्थ होता है जो लोकतांत्रिक ढांचे में जो निर्वाचित प्रतिनिधि हैं और उसके बाद जो सरकार बनती है उनका नेतृत्व है, मुख्यमंत्री जी हैं वो हैं। विभागीय अपर मुख्य सचिव और विभागीय स्तर के पदाधिकारी सरकार नहीं कहे जाते हैं।
अब हम हमारे साथ अगर ज्यादती हो रही है तो हम क्यों नहीं विधानसभा का घेराव करेंगे? क्यों नहीं अपनी बात सुनाने के लिए? ये तो लोकतांत्रिक व्यवस्था है, ये संवैधानिक व्यवस्था है जो कि हम अपनी बात को उनके संज्ञान में देने के लिए, सरकार के संज्ञान में देने के लिए हम पटना में आंदोलन करेंगे, धरना करेंगे, प्रदर्शन करेंगे। कहा माननीय उच्च न्यायालय भी ने भी तो कहा जो कि संघ नहीं बना सकते हैं, उनका वेतन रोक दिया गया, एक शिक्षिका थी, तो हाल फिलहाल उसके बारे में भी जजमेंट आया। तो मुझे तो लगता है वो बार बार अदालत की अवमानना कर रही है विभाग, और ये किसी को आप रोक नहीं सकते। अगर अहिंसक तरीके से कोई भी अपनी बात अपने पक्ष में या कोई समूह अपने पक्ष में रख रहा है, इसीलिए तो सरकार ने गर्दनी बाग में एक धरना स्थल भी चिन्हित किया है। और आप देखते होंगे सभी कोटि के नौकरी पेशा वाले जो राज्य सरकार के अधीन सेवारत हैं वो अपना अपना धरना देते हैं, प्रदर्शन देते हैं। तो इसको तो नहीं जान रहे हैं, हमको लगता है इसको गहराई से जान करके ही विभागीय आदेश कुछ निकलना चाहिए। और अगर ऐसा किया जाता है तो मुझे लगता है ये उकसावे का एक आधार बनता है, और शिक्षकों को अगर इस तरह से किया जाएगा तो फिर वो अध्यापन कार्य क्या करेंगे आप।
एक आखिरी सवाल रहेगा सर, विधानसभा का सत्र शुरू होने वाला है, क्या आप नियोजित शिक्षक के साथ हैं, उनकी आवाज़ को उठाएंगे सर वहाँ पे?
हम लोग शिक्षक प्रतिनिधि हैं भाई साहब, विधान परिषद का भी सत्र चलता है, यहाँ द्विसदनी व्यवस्था है, और शिक्षक प्रतिनिधि होने के नाते शिक्षा और शिक्षक और छात्र हित, समाज हित जो भी होगा, राज्य हित, उसमें हम लोग सदैव लड़ते रहे हैं। और अभी जो स्थिति बनी है, जो परिस्थितियां बन रही हैं, इसमें मुझे लगता है बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो कि सरकार के संज्ञान में पदाधिकारियों के द्वारा नहीं दिया जा रहा है। फलतः एक स्थिति ऐसी बन रही है जो कि पदाधिकारीगण नियम कानून की अनदेखी करके कुछ से कुछ पत्र निकाल रहे हैं, और यही कारण है जो कि सदन में भी हम लोग इस बात को जोरदार ढंग से रखेंगे और सड़क पर भी अगर आंदोलन होगा तो उसमें भी भाग लेंगे हम।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो हमारे साथ बात कर रहे थे संजीव कुमार सिंह जी। इन्होंने साफ तौर पे कहा है कि सदन में हम लोग इस बात को रखेंगे, छात्र हो शिक्षक हो सभी के साथ हम खड़े हैं। फिलहाल आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट में बताएं। इस खबर में इतना ही, आगे खबर देखते रहे Live Bihar. धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।